कुम वालकम टू MCPS ओनलाइन क्लास आज हम नया यूनिट स्टार्ट करेंगे यूनिट सैविन ओन माई ब्लैकबोड आई केंड ड्रो मेरे ब्लैकबोड पर मैं कैसे ड्रो कर सकता हूं ठीक है एक छोटा सा बच्चा है देखिए रहा यह सोचता है कि मेरे पास एक ब्लैकबोड है उस पर में एक छोटा सा ऐसा हाउस बना सकता हूं और इस तरह से ग्रीन डोर हो और ऐसे मेरी गोल्ड के ट्रीज हो है ना तो वो यह सब सोचता है ठीक है तो देखिए ओन माई ब्लैकबोड आई केंड ड्रो वन लिटिल हाउस विद वन ग्रीन डोर वो कहता है कि मेरे ब् ग्रीन यानी हरा डोर यानी दर्वाजा हरे कलर के दर्वाजे के साथ एक घर ड्रो कर सकता हूं टू ब्राउन गेट्स गेट्स यानी दर्वाजे ब्राउन यानी भूरे दो भूरे रंके गेट देट ओपन वाइड और बड़े बड़े खुले हुए ठीक है ठीक है त्री र ताल कलर के सीडियां छोटी-छोटी वो अंदर की तरफ घर के अंदर खुलें ऐसी बनाऊंगा 4 लिटिल चीमनी यानि 4 छोटी-छोटी चीमनिया पैंट वाइट वाइट कलर की पैंट करी हुई चार छोटी-छोटी चिमनिया, फाइव लिटिल विंडो, पांच छोटे-छोटे खिड़किया, शाइनिंग ब्राइड, बहुत ही अच्छा सी चमकने वाली, तेज रोश्णी वाली, शिक्स यल्लो मैरीगोल्ड्स, छे पीले कलर के मैरीगोल्ड्स, मैरीगोल्ड्स गेंदे के फूल जो हते हैं, वो स्ट्रेट एंड टोल, सीधे और लंबे लगाऊंगा, ग्रोइंग अप अगेंस दे वोल, दिवार के सारे उन्हें खड़ा करूंगा, देखो जैसे नहीं है, देखो दिवार के सारे उन्हें खड़ा करके लगाया है, ग्रीन कलर का विंडो, देखो फोर चिमनिया हैं, वाइट कलर की सिक्स विंडो हैं, फाइफ विंडो हैं, ये देखिए, थ्री चेपे सीड़ी अंदर की तरफ जो खुलती है, है ना, तो ये एक बच्चा है, जो ए आप जब तक reading नहीं करोगे, आपको अच्छे से पढ़ना नहीं आएगा, ये new words हैं, ये मैं next time आपको बताऊंगे, ठीक है, इनको अच्छे से learn करना है और reading करनी है, भूलना नहीं, ओके, thank you, have a nice day.